नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका काम की प्राइब और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको आमिर खान की लाल सिंग चड़ा मूवी क्यों देखने चाहिए शुरुआत में ही मैं आपको एक खुशखवरी दे देना चाहता हूँ कि आमिर खान की फिल्म लाल सिंग चड़ा के तीसरे दिन हजारों शोस कैंसल हूए हैं अब पहले बात कर लेते हैं शोस कैंसल हो क्यों रहे हैं जैसा कि आपको पता है कि आमिर खान हिंदूों का उपहास उड़ाता रहता है एंटी इंडिया बाते करता है देश द्रोहियों के साथ खड़ा मिलता है देश को गालिया देने वालों के साथ पार्टी करता है हिंदू धर्म को जितना हो सके जिस हद तक हो सके उसका मजाग बनाता है ये सीन देखिए जो कि आमिर खान की 3D फिल्म का है इस सीन में वो हिंदू धर्म की जोतिश पदिती का अपमान कर रहा है फिर हनमान जी का मजाग बनाया गया है लेकिन फिर भी ये मूवी उस दोर की सबसे बड़ी हिट मूवी थी और किसी ने ध्यान तक नहीं दिया कि आमिर खान हमारे धर्म का मजाग बना के साफ निकल गया और हिंदूों को उन्हीं के भगवानों के उपर उन्हें हसवाया और हम मूर्ख लोग हसे भी इससे उसे मिला और फिर इसने पूरी फिल्म ही बना डाली हिंदूों के उपर कि हिंदू सबसे बैकवर्ट पिछड़े मानसित्ता वाले लोग हैं इनके जितने करमकांड है वो सिर्फ धकोसले हैं जबकि ऐसा है नहीं आज साइंस भी मानती है कि हिंदू धर में जादतर रीती रिवा जो का एक अर्थ है लोजिक है और सबसे बड़ी बात उसमें शिवजी का मजाक बनाया गया हिंदू के अराध्य का लेकिन लोग फिर भी उस पर हसे उस फिल्म को करोडो कमा कर दिये उन्हीं हिंदियों ने जिनके भगवान का वो मजाक बनाता रहा और हम उसे पैसे देते रहे कि तू और ऐसी हिंदूओं को बदनाम करने के लिए मूविज बनाता रहे लेकिन पिछले दो सालों में ये सब बदला और ये शुरुवात होई जब पबलिक स्ट्रीमिंग प्लैट्फों पर अच्छे अच्छे शोव्स कंटेंड देखने लगी और पता लगा कि बोल परोक्स रूप से या अपरोक्स रूप से हिंदूओं का मजाक बना रहे थे उनके भगवान रीती रिवाजों को जितना हो सके उतने गलत तरीके से दिखा रहे थे और इसका खुलासा बहुत अच्छे तरीके से किया ट्विटर पर जैमस ओब बोलिवुड ने और आज भी बोलिवुड का एक्सपोजे वो कर रहे हैं और फिर एक घटना और हुई जिसने बोलिवुड के काले कारणा में में मीडिया और पबलिक के सामने ला दिये सुसांत सिंग राजपूत की रहसे मैं मिर्तियू इसके बाद तो बोईकोट बोलिवुड ट्रेंड ने जोर पकड लेकिन धीरे धीरे बोलिवुड को अंदाजा होने लगा है कि अब जादतर हिंदू जाग गए हैं और वो ऐसी फिल्में नहीं देखेंगे जिसमें उनके ही धरम का मजाक बनाया जा रहा है उनके भगवानों का उपहास उड़ाया जा रहा है या इंडियान आर्मी को दोयम खराब गलत दिखाई गई और मुसल्मानों की छवी को सही दिखाया गया फिर इसके बाद मानों बोलिवुड की जितनी भी फिल्में आई वो सब फ्लोप हो गई आप इस लिस्ट में सब देख सकते हैं चलिए अब बात करते हैं आमिर खान की लेटेस्ट फिल्म लाल सिंग चड़ा की जिसकी जितनी बुराई की जाए कम है ये फिल्म एक आतंगवाद है उन लोगों के लिए जो थेटर में इसे जाके देखने की सोच रहे हैं या जो देख रहे हैं लेकिन मैं फिर भी इस फिल्म को आपको देखने के लिए कह रहा हूँ वो इसलिए क्योंकि आप जाके देखिए नेट पर ऐसी कई वेबसाइटे अवलेबल है जिस पे ये मूवी इलीगल तरीके से आ गई है देखिए पारेसी करना गलत बात है लेकिन फिर भी सिर्फ इन्फोर्मेशन के तोर पे अगर आपको जानना है कि लाल सिंग चड़्डा की पारेसी कहा हो रही है मैं आपको उस वेबसाइट का लिंक दे देता हूँ लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जायेगा तो चलिए अब मैं आपको ये बताता हूँ कि इसकी सबसे घटिया चीज क्या है एक तो ये फिल्म कोपी फिल्म है लेकिन जो ओरिजिनल फिल्म थी वो द अच्छी है फिल्म में इंडियन आर्मी के जवानों को रूडली प्रेजेंट किया गया है और नागा चेतन्य के चड़ी बनियान वाले जोक को जो की हद से ज़ादा क्रिंज लगता है उसे बहुत लंबा खीचा गया है और नागा चेतन्य भी आमीर की तरह ही कम दिमाग व या फिर ये दिखाने की कोशिश की है कि इंडियन आर्मी में ऐसे पागल लोगों को भी ओफिसर बना दिया जाता है इस टोपिक को जितना सोचो हर एंगल से यही रेजल्ट निकल के आएगा कि इंडियन आर्मी बिना सोचे समझे किसी को भी भरती कर लेती है फिर कहानी की एक पार्ट में ये दिखाते है कि कारगिल वोर में आमिर खान पाकिस्तानी टेरिस्ट को गलती से उठा के लिया आता है और इंडियन आर्मी बिना किसी जाच परताल के उसका इलाज कर रही है और उन्हें पता ही नहीं है कि वो आखिर है कौन और फिर वो टेरिस्ट उस आर्मी से फिर मिलता है और कहता है कि तुम्हारी सरकार ने मुझ जैसे टेररिस्ट की जान बचाने के लिए तुम्हें वीर चक्र दे दिया कमाल है तुम्हारी सरकार भी मतलब कोई कसर नहीं छोड़ी है इंडियन गवर्मेंट इंडियन आर्मी को नीचे दिखाने में इस मूवी के इंडियन आर्मी का जितना मजाग बनाया गया है वो एक हद की बात है और फिर आमिर खान अपनी चड़ी बनियान के बिजनस की मार्केटिंग करने के लिए उसी पाकिस्तानी टेररिस्ट को बुला लेता है और वो मार्केटिंग जीनियस निकलता है और चड़ी बनियान के बिजनस को करोडों की कमपनी बनवा देता है वो भारत का करोडपती entrepreneur भी बन जाता है इंडियन गवर्मेंट उसे awards भी देती है मतलब बिना सरपेरे के कुछ भी दिखा रहे है लाल सिंग चडड़ा मूवी में मतलब एक hidden agent ना ये दिखा रहे थे कि पाकिस्तान के कुछ लोग जो terrorist बन रहे है वो कुछ भटके हुए नोजवान है बस बाकिसाब ठीक ठाक है उनको बस थोड़ा समझाओ वो समझ जाएंगे और जो ये नोजवान बजारों में फट जाते हैं वो फटना भी बन कर देंगे लेकिन आप और मैं अच्छी तरह जानते हैं वो भटके हुए नोजवान नहीं है वो कहीं भी कैसे भी फटने के लिए हमेशा तयार रहते हैं एक सीन में वो ही आतंगवादी आमिर खान यानि लाल सिंग चड़ा से पूछता है कि मेरी मम्मी कहती है कि मजहब से कभी-कभी मलेरिया फैलता है अब इस डायलोग में आमिर बड़ी ही चतुराई से धर्म नहीं बोलके मजहब बोल रहा है जबकि पूछा गया है कि पूजा पाट क्यों नहीं करता लेकिन आमिर सामने से बोलता है भगवान तो मन में है मजहब से तो मलेरे फैलता है कुछ भी कुछ भी और आमिर ने इस फिल्म में इतनी घटिया एक्टिंग की है कि मैं उनको शब्दों में बयान नहीं कर सकता ये काम सिर्फ अजीत भारती ही कर सकते है लेकिन फिल्म में कुछ सीन्स है जिसमें सचाई दिखाई गई है जैसे इंद्रा गांदी की हत्या के बाद कैसे सरदारों के गले में तायर डाल कर उन्हें जला दिया गया था वो सचाई दिखाई गई है कैसे बोलिवुड में दाउद और अंडरवल्ड डोन का दबदबा है बोलिवुड में हिरोईन बनने के लिए लड़कियों को अपना शरीर अपनी आत्मा तक बेचनी पड़ती है ये भी बखोवी दिखाया है और वर्तमान की भारत सरकार को खुश करने के लिए अब की बार मोधी सरकार का पोस्टर भी लगाया गया है ताकि भारत के राइट विंगर को खुश किया जा सके लेकिन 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 आमिर ये भूल गए कि भाई तुमने जो पिछले पाप किये हुए है उनकी सजा तो मिलेगी जो तुमने एंटी इंडिया देश द्रोही बाते बोली है उनका हिसाब तो होगा ना और वो हो भी रहा है फिल्म के दूसरे दिन 1300 शोज कैंसल हुए है और तीसरे दिन 1500 शोज कैंसल हुए है यानि लोगों ने तो सिरे से नकार दिया है फिल्म को लेकिन एक बात है भारत में अब भी इतने लोग है कि फिल्म को 11-12 करोड का बिजनस अब भी दे रहे है भारत में भले ही लाल सिंग चड़्डा ने 10-12 करोड कमाए है लेकिन पूरी दुनिया में पहले दिन इस मूवी ने 24 करोड रुपे कमाए है और अब तक World Wild Collection इस मूवी का 38-40 करोड हो चुका है जो की सही नहीं है हमें जितना हो सके इस मूवी से अपने दोस्तों को, पडोशियों को, जानकारों को या फिर अजनबियों तक को बचाना है आपको एक बात और बतादू, आमिर की मीडिया गुरूप कमपनी इस मूवी को पाकिस्तान में रिलीज करवाने के लिए एन उसी लेने के चक्कर में है आमिर को अब ये तो पता है कि यहां तो मूवी हिट होने से रही क्या पता पाकिस्तान से ही कलेक्शन हो जाए और फिर इसका फेवरेट देश चाइना तो है जहां इसकी मूवी पता नहीं कैसे हजारो करोड रुपे कमा लेती है लेकिन अब इसके बारे में ये भी बोला जा रहा है कि ये फिल्में भारत में इतना नहीं कमाती चाइना में कैसे कमा लेती है कई लोगों का कहना है कि आमिर अपनी इन फिल्मों से अपने काले धन को सफेद में कनवर्ट करते हैं भगवान ने चाहा तो इसका एक्सपोजे जल्दी ही होगा और आपको एक बात और बता दू कि आमिर की इस मूवी पर F.I.R. दर्ज करवा दी गई है इंडियन आर्मी के खिलाप बोलने के लिए तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रू बताना और जिन्नोंने गल्दी से फिल्म देख ली है वो भी कमेंट करके बताए कि आपको फिल्म अच्छी लगी या भुरी लगी या उसमें क्या बुरा था चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिन्होंने क्या हुआ एक बार अनसब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा लेना हो सके तो हमारी आर्थिक सहायता भी आप कर सकते हैं UPI ID आपकी स्क्रीन तर दिख रही है मैं मिलूँगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार